जोस्तों कैसे हैं आप सब लोग आशा करती हूँ कि आप सभी अच्छे होंगे और स्वस्त होंगे तो फ्रेंड्स ये जो मेरा व्लॉग है ना ये वसंत पंचमी से पहले का व्लॉग है लेकिन मैं इसको अप्लोड नहीं कर पाई थी मैंने पहले वसंत पंचमी वाला व्लॉग जो है ना वो अप्लोड किया है उसके बाद मैं अब आज ये व्लॉग जो है वो अप्लोड कर रही हूँ तो ये उसके दो दिन पहले का जो है वीडियो है और उस दिन इतनी हवा चल रही थी मौसम इतना ज्यादा खराब ठाना देखिए बहुत ज्यादा हवा थी और रात में ना हमने मुंफली खाके ना यहीं पर रड़ी थे छिलके न्यूसपेपर के उपर जब मैं सुबह उठके आई तो हवा से सारी जो मुंफली के छिलके थे ना वो बालकोनी में फैल गए थे त तो बस यहाँ पर सबसे पहले ना मैं सफाई कर लूँगी अच्छे से तो बस यह कूड़ा वगेरा सारा उठा लेती हूँ और अब भी देखे मैं ना ऊपर जो है वो चड़ गई हूँ क्योंकि यहाँ पे ना मैंने पर्दे लगाए हुए थे क्योंकि बहुत हवा आती है रात में थंड़ा भी हो जाता है इसलिए मैं जो शाम के समय यहाँ पर्दे लगा देखती हूँ मतलब लेकिन जो हवा थी ना वो इतनी ज़्यादा तेज थी कि जो मैंने लगाए हुए थे पर्दे जिस पर लगाए हुए थे वो भी टूट गई थी रस्सी तो इसलिए मैं यहाँ पर बस पर्दे भी टैक करके अब रख दूंगी और अब मैं नहीं लगाऊंगी और यह देखि है वो मैं उबालने के लिए रखा हुआ है किचिन भी मेरी सारी क्लीन हो चुकी है मतलब मॉर्णिंग का और मॉर्मोस्ट जो सारा काम होता है वो हो गया है नाश्ता भी हमने कर लिया है और यहाँ पेना मान्या बना रही है पेंटिंग आजकल मान्या का रोज कुछ ना परज्यक चल रहा है तो यह वाला जो पेंटिंग वाला भी है ना उसने यह संमिट करके देना है तो अभी वो वही अपना काम कर रही है और बस काम जो है वो सब कुछ होई चुका है और मैंने जो है नहां भी लिया है और इसके बाद अब मैं तैयारी करूंगी लंच की और भूब भी बहुत तेज लग रहे है ऐसा होता है काम करते करते टाइम का पता ही नहीं चलता और फिर जो मैंने टाइम देखा तो देखा कि लँच का टाइम हो चुका है तो जल्दी से ही अब कुछ बना लेंगे लंच में तो जो मैं किचन में आई तो मैंने सोचा आज ना पुलाव बनाती हूं थोड़े से मटर भी पड़े हुए हैं तो मैंने सोचा पुलाव ही इसका बना लेते हैं फटा-फट से तो बस जल्दी जल्दी अब चॉपिंग कर लूँगी ज्यादा कुछ नहीं डाल रही हूं बस मैं मटर के साथ थोड़े से आलू डाल रही हूं और बस मैंने प्याज यहां पे काटके रखा है चॉप के लिए चावल जो है मैं पहले ही भीगो चुकी थी और यहां पे मैंने बदेशाएं दाला अभी तेज पत्ता और जीरा बस जल्दी से ना जो यह वाले जो होता है ना मतर वाले चावल यह बहुत जल्दी बन भी जाते हैं और काफी टेस्टी भी लगते हैं और अब मैं डालूगे यहां पे अरी में छिलस्टन और अधरक का पेस्स ये मूश्री जो है वो डाल दूंगी तो बहुत चटवट से यह बन भी जाएंगे साथ ही साथ में इसके साथ में बना रही हूं टमाटर की चट्मी और इसको ना मैं पहले जो हैं वो गैस पे भून लूगी और मुझे बहुत अच्छी लगती है यह वाली चट्मी मैं मतलब बनाती रहती हूं इससे घर पे तो बस इसको इस तरीके से भून लेंगे साथ में रखी है हरी मिर्च और लहसुन और घुनने के बाद जो होता है ना इसका में बहार का छिलका है वो निकाल लूँगी जो देजनर और साथे रहATHER के बहुत निकाल लूँगी और इसमें मैं हलका सा जो और बृद्व इस टरीके से चीमित करला कुंद मैं और यह जरदा कुछ नहीं डालूँगी आप कंसquency तो इसमें फैनी लिंगा माट uğ oldu अनगे कमों यहनद कहलें तो मैं बस बिल्कुल लेकिन कुछ नहीं डाल रहे हैं इसे सिंपल तरीके से मैं बनाऊंगी तो देखें लंच मेरा त्यार हो चुका है प्लाव रेडी है साथ से मैंने चट्मी रखी है और उसके साथ ही मैं रखूँगी जो है ना बैंबू का अचार है ये जब हम लोग हिमाचल घूमने गए थे ना तो वहां से मैं अचार लाई थी और साथ ही मैंने रख दिया है सिर्कावला प्याज तो बस जल्दी-जल्दी स जो है न already know that करने के बार इसके बाद मैं आपसे ना सकने कहा हुए है ठोड़ी ही देर सोब तो सकार मेरा हो उसके बार नधन है और सबस्केया तरह हुए था वैं इसके अर्पर ना जा तरह फिद्द करए हुए हुए मैं ज बना सकूँ तो जो उत्रखंड में है ना एपन वो काफी फेमस है मतलब हर हमारे तीस यहारों पर हम यह बनाते हैं शादी में दिवाली पर काफी जो है ना यह हमारे यहां प्रचलित है तो बस मैं उसी का डिजाइन अभी यहां पर बनाने जा रही हूं क्योंकि दो दिन इस पर नहीं बना पाई थी तो आज थर्सडे भी है और जो थर्सडे है वो लक्ष्मी माता का दिन भी कहा जाता है तो मैंने सोचा आज यह बेस डे है इस काम को करने के लिए तो बस वही मैंने यहां पर शुरुआत कर दी है करने की और मैं कोई ऐसा बारीक काम नहीं करने में भी टाइम लगेगा और अभी जो है ना वो तीन बज ही चुके हैं मतलब आधा दिन चला ही गया है तो मैं डिजाइन जो है ना ऐसा बनाऊंगी जो बहुत जल्दी बन जाए तो फ्रेंट्स बस वही मैं इहां पर कर रही हूँ और देखें पेंटिंग मैंने जैसे आपको पहले भी वीडियो में बताया था कि मुझे पेंट करने का बहुत ज़्यादा शौक है मुझे बहुत अच्छा लगता यह सारी चीजे करना और काफी टायम से मैं सोच रही थी कि करना है करना है लेकिन किसी ना किसी वज़े से डिले हो ही जा रहा था तो बस आज मैंने सोचा आज तो करना ही है क्योंकि परसो तिवहार है वसंद पंचमी है तो उससे पहले ना मैं ये कर ही लेती हूँ तो बस और मी मैं काफी डिजाइन आपके साथ शेयर करूँगी, जब मैं बनाऊंगी, एपन के, ये सारी चीज़े थोड़ा टाइम तो लेती हैं, इनमें पेशिंस की जरुरत होती ही है, और मैं तो यसे मैंने आपको बताया कि मैं कुछ ऐसा बारी काम नहीं कर रही हूँ, मैं ऐसा जो है ना, वो डिजाइन ब बना रही हूँ, बहुत जल्दी जो बन जाए, और अभी मैं यहाँ पर बना रही हूँ, लक्षमी जी के पैर, तो बस जल्दी ही ये डिजाइन जो है ना, वो बन जाता है, ये देखिए, अब ये पूरा बन चुका है डिजाइन, लग रहा है ना, खूबसूरत, तो फ्रे पानल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजेगा, जल्दी मिलूंगी अपनी एक नई वीजियो के साथ, तब तक के लिए, बाई बाई